हेलो स्टूडेंट्स, आज की हमारी वीडियो है ये बाह्य अर्धचालक पर ताप का प्रभाव, यानी जो Extrinsic Semiconductor हैं, चाहे वो P-Type हो या N-Type हो, तो उस पर टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होगा। यानी कि अगर हम उसका टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो जो Extrinsic Semiconductor है वो किस तरह से बिहेवियर करेगा, उसके बारे में हमको जानना है। तो देखिए नोट्स आपके सामने दिख रहा है। सामान्य ताप पर N-Type Semiconductor के डोनर परमाणुओं का पूर्ण आयनीकरण हो जाता है, पूर्ण आयनाइजेशन हो जाता है। अब N-Type Semiconductor का ताप बढ़ने पर इलेक्ट्रॉन होल पेयर का उत्पादन बढ़ेगा। देखिए जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो कोवैलेंट बॉन्ड ब्रेक होने लगते हैं। कोवैलेंट बॉन्ड ब्रेक होते हैं तो उसमें क्या इलेक्ट्रॉन और होल जनरेट होते हैं, इलेक्ट्रॉन होल जनरेट होते हैं। ताप बढ़ाते बढ़ाते एक स्थिति ऐसी आएगी जब माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की संख्या ज़्यादा हो जाएगी तथा एक विशेष ताप पर, क्रिटिकल टेम्परेचर पर होल्स व इलेक्ट्रॉन की संख्या या उनका कंसंट्रेशन लगभग समान हो जाएगा। तो एक विशेष टेम्परेचर पर एक स्थिति ऐसी आएगी कि सारे कोवैलेंट बॉन्ड टूट जाएंगे, ब्रेक हो जाएंगे। तो क्या होगा कि जितने इलेक्ट्रॉन्स थे उतने ही हमारे होल हो जाएंगे, और जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल हैं। तो ये कंडीशन कहाँ पर होती है? Pure semiconductor. Pure semiconductor मतलब सिलिकॉन और जर्मेनियम जब प्राकृतिक अवस्था में पाए जाते हैं तो उनमें क्या है कि इलेक्ट्रॉन की संख्या और होल संख्या बराबर होती है, तो लगभग समान हो जाएगी। इस समय Extrinsic Semiconductor एक Pure Smiconductor की तरह व्यवहार करने लगता है, केवल कंडक्टिविटी कुछ बढ़ जाएगी। ओके, जर्मेनियम के लिए क्रिटिकल टेम्परेचर का मान पिचासी डिग्री सेल्सियस यानी पिचासी डिग्री सेल्सियस है जर्मेनियम के लिए, और सिलिकॉन के लिए ये 200 degree Celsius. P-Type Semiconductor के साथ भी लगभग ऐसा ही होता है। तो इसका देखिए निष्कर्ष क्या निकला कि Extrinsic Semiconductor का टेम्परेचर बढ़ाने पर Extrinsic Semiconductor Pure Semiconductor की तरह व्यवहार करने लगता है। देखिए चाहे P-Type Semiconductor हो और चाहे N-Type Semiconductor हो, अगर उसको हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो वो Extrinsic Semiconductor ना रह करके Pure Smiconductor की तरह बिहेवियर करने लगता है, वही प्रॉपर्टी शो करने लगता है जैसा कि Pure Smiconductor करने लगता है। ओके, चलिए अगला इसमें एक छोटा सा टॉपिक और है। इसमें ये टॉपिक है कि जर्मेनियम और सिलिकॉन को ही यूज में क्यों लाते हैं। तो देखिए जो Extrinsic Semiconductor है मतलब semiconductor में इनका यह है टॉपिक कि जर्मेनियम एवं सिलिकॉन का ही यूज़ क्यों है, एज ए semiconductor हम जर्मेनियम सिलिकॉन को ही यूज़ क्यों करते हैं। तो देखिए इसका क्या है कारण। अर्धचालक पदार्थों में सिलिकॉन व जर्मेनियम का मुख्य रूप से प्रयोग करने के निम्नलिखित कारण है। पहला क्या है? पहला है अन्य अर्धचालक की तुलना में इनको ज़्यादा शुद्ध किया जा सकता है, यानी कि इनका प्योरिटी रेट बहुत ज़्यादा होता है। मॉडर्न टेक्निक के द्वारा इनको one by ten to the power ten शुद्धता लेवल तक प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, Pure Smiconductor में अशुद्धियाँ मिलाकर इनकी कंडक्टिविटी को बदला जा सकता है। जो जर्मेनियम सिलिकॉन के अंदर क्या विशेषता है कि अगर हम इनकी डोपिंग कर दें तो इनकी कंडक्टिविटी को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं, ये मतलब है। दूसरा पॉइंट क्या है, जर्मेनियम एवं सिलिकॉन का स्ट्रक्चर सिंगल क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है। सिंगल क्रिस्टल स्ट्रक्चर का क्या मतलब है कि एक रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ एटम्स, एक रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ एटम्स होता है जो कि सिंगल क्रिस्टल स्ट्रक्चर इनका कहलाता है। कि सारे के सारे एटम्स जो हैं वो किसके होंगे, सिलिकॉन है तो सिलिकॉन के ही होंगे और एक रेगुलर अरेंजमेंट पे होंगे। ओके, जो अपने आप को बार बार दोहराता है, जिस कारण इनमें अशुद्धियाँ मिलाने पर इनकी इनकी केवल वैद्युत विशेषता इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी में बदलाव आता है, जबकि इनके क्रिस्टल स्ट्रक्चर में बदलाव नहीं आता है। इनकी खासियत क्या है कि अगर हम इसमें इम्प्योरिटी मिला दें तो इनका क्रिस्टल स्ट्रक्चर चेंज नहीं होता है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर इनका वही रहता है, बस इनकी इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी, कंडक्टिविटी इत्यादि में परिवर्तन आता है। उसके बाद एक क्वेश्चन ये भी बहुत ज़्यादा अराइज होता है कि भाई जर्मेनियम सिलिकॉन में क्या अंतर है और सबसे ज़्यादा मोस्टली कौन सा यूज होता है। तो देखिए सबसे ज़्यादा मोस्टली यूज होता है आपका सिलिकॉन और उस, उसके बाद जर्मेनियम। सिलिकॉन में क्या है कि इसमें रिवर्स बायस करंट की जो मात्रा है वो नैनो एम्पियर में है, जर्मेनियम में मिली एम्पियर में है। ठीक है, ये हाई टेम्परेचर पर वर्क करता है सिलिकॉन, जर्मेनियम लो टेम्परेचर पर कम कर मतलब वर्क करता है। तो सबसे ज़्यादा प्रकृति में उपलब्ध है वो सिलिकॉन है और इसकी प्रॉपर्टी, बहुत सारी प्रॉपर्टी मिल जाएंगी, जर्मेनियम से बहुत ज़्यादा बेहतर है ये कई मायनों में। तो इसको आप खुद से थोड़ा तैयार कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.